नमस्कार साथियों, फिर से स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो Haryana कौशल रोजगार निगम के तहत लगे साथियों को लेके वह बहुत बड़ी खबर लेके आए हाँ, क्योंकि लाखों की संख्या में साथी जो है अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज पोर्ट किए जा चुके हैं और साथियों के जो है बार बार मैसेज आने लग रहे थे कि सर हमारा जो है ईपीएफ जमा नहीं करवाया गया है हरियाणा कौशल रोजगार निगम के द्वारा। वह अक्टूबर 2023 का भी नहीं होया है और नवंबर 2023 तो अभी ख़त्म होया भाई। तो आप साथी ने दिखावांगे भाई कितना कितना आप साथियों का जो है जमा करवाया है, कौन कौन से साथी हैं और कब तक जो है आप साथियों का अपडेट हो जाएगा और जिन साथियों का जो जमा करवाया है तो उनके नाम की लिस्ट भी आई है। तो आप साथी ने जो सारी सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। तो सबसे पहले तो ये देख लीजिए साथियों भाई, इस प्रकार से जो हरियाणा कौशल रोजगार निगम के द्वारा वह पीछे जो है बहुत सारे साथियों का ईपीएफ जमा नहीं होया था। अप्रैल 2022 के हैं, मई 2022 के हैं, जून 2022 है, जुलाई 2022 के कैंडिडेट हैं। तो इस प्रकार से इतने इतने कैंडिडेट हैं भाई जिसका जो है पीछे का ईपीएफ रह रहा था तो उनको जो है क्लियर करने लग रहा है हरियाणा कौशल रोजगार निगम धीरे धीरे। और जो आपका ईपीएफ और जो आपका ईएसआई और जो आप साथियों का जो एलडब्ल्यूएफ है उसके लिए भी अलग से जो है हरियाणा कौशल रोजगार निगम के द्वारा एक एनआईटी भी करी गई है, जिसके अंदर जो है सर्विस प्रोवाइडर के लिए वह टेंडर निकाला है ताकि एक सर्विस प्रोवाइडर चाहिए जो स्पेशल से जो इस काम को देखा है और उसके ही जुम्मा होगा बस सारा काम जो है आपका ईपीएफ जमा करवाना है, ईएसआई जमा करवाना है, क्योंकि अलग इसके लिए जो है अलग से हरियाणा कौशल रोजगार निगम ने कर्मचारी रखने पड़ रहे हैं, जिससे जो है उनको जो है कुछ टाइम अदर काम दिया जावा है, कुछ टाइम अदर काम दिया जावा है, तो इसीलिए जो है आप साथियों का डिले होता जाने लग रहा है। तो इसके अंदर ये देख लीजिए जो पीछे का जो आपका ईपीएफ था उसका भी डिटेल जो है चेक कर करके वो डलवाया जाने लग रहा है। तो इस प्रकार से देख लीजिए बस जनवरी 2023 लग का जो है इन्होंने डाला है और जो दूसरी लिस्ट आई है उसके अंदर तो इस प्रकार से देख लीजिए भाई ये दूसरी लिस्ट है, इसके अंदर भी ये देख लीजिए फरवरी 2023 के तीन सौ पचहत्तर एम्प्लॉय का ईपीएफ डलवाने का काम कराया है, मार्च 2023 का 613 कैंडिडेट का डाला है। तो इसी प्रकार से देख लीजिए बस सितंबर का है, अगस्त का है, जो पीछे से जो साथी लग रहे हैं तो उनका जो है ईपीएफ अब क्लियर करने लग रहे हैं ताकि वो साल जो है जावे। तो इस साल के अंत तक जो है वह सारे साथियों का जितना पीछे का पेंडिंग रह रहा है ईपीएफ हो, ईएसआई हो, वो सारा सारा जो है क्लियर कराया जा सके। और उसी प्रकार से वह जो अक्टूबर 2023 का जो आपका वेजेस है साथियों वो भी जमा करवा दिया है, 1433 कैंडिडेट का अभी तक जमा होया है। और यो जो जमा करवाया अट्ठाईस नवंबर की तारीख में जो है आप साथियाँ करवाने का काम कराया था साथियों, ठीक है। और यो जो भाई आपका जो तो 1433 जो कैंडिडेट है जो अक्टूबर महीने के जो बच रहे हैं जिसका पीछे का सारा जमा हो लिया है, तो उनका जो है जल्दी पोर्टल के ऊपर जो है अपडेट कर दिया जाएगा। तो उनकी जो आप साथी ने एक बार लिस्ट भी दिखा दिया हाँ। और जो नवंबर के साथी हैं उनका अभी तक नहीं होया भाई, नवंबर वाले की अभी सैलरी जावेगी और उनके इनवॉइस वगैरह भी जनरेट नहीं हो रहे हैं।
कुछ साथियों के हो रहे हैं धीरे धीरे क्योंकि सर्वर बिज़ी चल रहा है तो साथ के साथ में जैसे उनकी सैलरी आ जाओगी तो आप साथियों का भी जो है भाई इस महीने के जो लास्ट एंड आओगा दिसंबर तक, सभी साथियों का जो है पूरा पूरा क्लियर करने का काम कर दिया जाओगा। तो जितने भी साथी जो पीछे के पेंडिंग रह रहे हैं तो इस प्रकार से देख लीजिए, सभी का डलने लग रहा है और सारे सारे साथी जो है अपना अपना चेक कर लीजिए, भाई इतना इतना अमाउंट जो है उनका क्रेडिट करने लग रहा है हरियाणा कौशल रोज़गार निगम, ठीक है। तो इस प्रकार से देख लीजिए साथियों जो कैंडिडेट के जो नाम है, अगर आप साथी भाई इस प्रकार से जो है अपना नाम देख लेना, जो भी साथी है इस लिस्ट के अंदर जो है, जो चौदह सौ तैंतीस जो कैंडिडेट हैं जिसका जमा कर दिया है अक्टूबर का, तो इस प्रकार से वह नाम जो है मेंशन कर रखे हैं आप साथियों के। और इसके अंदर साथियों पूरी पूरी जो है लिस्ट है, जिसके अंदर जो चौदह सौ तैंतीस जो कैंडिडेट हैं उनके नाम प्रोवाइड करवा के भाई इन साथियों का जो है जमा कर दिया है। जल्द इनकी पासबुक के अंदर जमा हो जाओगा, यानी कि 10 से 15 दिन जो है वो आपका जो करनाल के अंदर आपका ईपीएफ ऑफिस है वहाँ पे आपके पैसे जमा हुए हैं और करनाल ऑफिस वाले जो है आपका अपडेट कर देते हैं, यानी कि पाँच दस दिन आपके लग जाए हैं साथियों जो आपका ईपीएफ जमा करवाने में। तो इस प्रकार से वह चौदह सौ तैंतीस कैंडिडेट का हो चुका है। तो आप साथी भी जो अपना अपना चेक कर लीजिए। तो इस प्रकार से देख लीजिए पूरी पूरी लिस्ट है यहाँ पे चौदह सौ तैंतीस कैंडिडेट की, ठीक है। तो इस प्रकार से एक एक दो दो कराएंगे तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा, क्योंकि सौ सौ कैंडिडेट की ये लिस्ट दिखाई मैंने आपको। इस प्रकार से आप साथियों को जो अपना अपना पासबुक चेक कर लेनी है कि किस किस साथी का हो चुका है। तो यही ताज़ा इन्फॉर्मेशन ले गया था, क्योंकि साथी जो है बार बार कमेंट करके पूछ रहे थे कि हमारा जो है ई पी एफ अभी तक जमा नहीं होया। तो आप साथी ने वीडियो देख के आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।